maalti, रमेश और उसके पापा खेत में काम कर रहे हैं। रमेश के पापा, आपने कल भी नहीं बताया कि लड़का कैसा है और ना आज सुबह ही कुछ बताया। क्या हुआ, लड़का ठीक नहीं है क्या, या उसका घर बार आपको पसंद नहीं आया? लड़का ठीक है और लड़के का नाम प्रकाश है। लड़का का रंग रूप भी अच्छा है, लड़के का घर भी अच्छा है, लेकिन लड़के में एक ही कमी है। कैसी कमी? लड़का ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं है, लड़का बस दसवीं पास है और हमारी roopa डॉक्टर बनने की तैयारी कर रही है। मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूं। ऐसा लड़का मिलना मुश्किल है, लेकिन वो कम पढ़ा लिखा है। कम पढ़ा लिखा है तो क्या हुआ, कम से कम लड़का खानदानी तो है। लड़के के पास खेती किसानी के लिए इतनी सारी ज़मीन है, और क्या चाहिए हमारी roopa के लिए। हमारी roopa राज करेगी वहाँ। पर माँ, ऐसे शादी करना roopa को धोखा देना है। वो पढ़ी लिखी लड़की है तो उसके लिए पढ़ा लिखा लड़का भी चाहिए। maalti, रमेश सही कह रहा है, पैसे कौड़ी का क्या है। roopa एक बार मेडिकल कॉलेज में एडमिशन हो जाए, फिर देखना roopa खुद का आलीशान घर बना लेगी। रमेश के पापा, आप एक बार अच्छे से सोच लो, ऐसा घर बार मिलना मुश्किल है। मैंने सोच लिया है, हम लोग पहले roopa से पूछेंगे, फिर शादी की बात आगे करेंगे। roopa जैसा कहेगी वैसा मैं भी करूँगा। माँ पापा एकदम सही कह रहे हैं। वैसे भी लड़का और लड़के का परिवार एक दिन roopa को देखने आएंगे। roopa भी एक बार लड़के को देख लेगी, फिर roopa जैसे कहेगी वैसा ही कर देंगे। खेत का काम खत्म हो गया है, अब घर चलो, कुछ खा पी लिया जाए। हाँ, घर चलना चाहिए, धूप भी सिर पर आ गई है। फिर सभी लोग घर की ओर चल देते हैं। फिर सभी लोग घर पहुंचकर खाट पर बैठ जाते हैं। roopa बेटी कहाँ हो, पानी ले आओ सबके लिए। roopa छत पर बैठी है और छत से नीचे देखकर बोलती है, माँ आई। roopa छत से नीचे आ जाती है। माँ, मैं अभी पानी लेकर आती हूँ। roopa रसोई में जाकर सभी के लिए पानी ले आती है। ये लो सभी लोग पानी पी लो। सभी लोग पानी पी लेते हैं। पानी देकर roopa रसोई की ओर जाने लगती है। roopa बेटी इधर आओ। roopa वापस आ जाती है। हाँ पापा बोलो। बेटी तेरी डॉक्टरी की तैयारी कैसे चल रही है? पापा तैयारी ठीक चल रही है, अगले महीने एग्ज़ाम है। एग्ज़ाम पास करने के बाद तुम्हारा एडमिशन मेडिकल कॉलेज में हो जाएगा ना? हाँ पापा। बेटी कल जो लड़का देखने के लिए गए थे वो लड़का सिर्फ दसवीं पास है, हमें लड़का पसंद है, तुम बताओ क्या करें?
पापा क्या बोलूं, आप लोगों को तो पता है कि बिना डॉक्टरी की पढ़ाई पूरी किए बिना मेरी शादी करने का मन नहीं है। आप लोग ज़बरदस्ती करोगे तो मैं क्या कर सकती हूँ? पापा roopa सही कह रही है, जब दसवीं पास लड़के से शादी करनी है तो डॉक्टर बनने के बाद ही कर लूँगी। तभी sona और panoo स्कूल से आ जाते हैं।
roopa दीदी, roopa दीदी, roopa दीदी।
कल मैंने भी आपके लिए लड़का देखा है। panoo लड़का कैसा था? वो लड़का तो मुझे पसंद ही नहीं आया। क्यों panoo? अरे मामी क्यों पसंद नहीं आया ये सब मुझे नहीं पता, बस मुझे लड़का अच्छा नहीं लगा। जब हमारी panoo को ही लड़का पसंद नहीं है तो roopa को भी कैसे पसंद आएगा? sona के पापा आप फ़ोन करके लड़के के पापा को मना कर दीजिए, उन्हें बोल दीजिए हमारी लड़की अभी शादी नहीं करना चाहती। ठीक है मैं मना कर दूंगा। roopa सबका खाना ले आओ। sona और panoo तुम दोनों भी हाथ धो लो और आकर खाना खा लो। ठीक है मामी। दोनों हाथ धोने चले जाते हैं। उधर से roopa सभी का खाना लेकर आ जाती है। ये लो खाना। माँ panoo कहाँ गई? दीदी हम हाथ धोने लग गई थी। सभी लोग खाना खाने लगते हैं। ए भगवान, सब्जी में कितनी मिर्च है, पानी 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 दो। panoo जल्दी जल्दी पानी पीने लगती है। panoo पानी पी लेती है और बोलती है, लगता है roopa दीदी ने गुस्से में मिर्च ज़्यादा डाल दी, क्योंकि roopa दीदी को अभी शादी नहीं करनी। panoo की यह बात सुन सभी जोर जोर से हंसने लगते हैं। दोस्तों इस कहानी के माध्यम से मैंने एक संदेश देने की कोशिश की है। यदि आपको यह कहानी अच्छी लगी तो कृपया इसे अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर ज़रूर करें। इस तरह की और कहानियाँ देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching this video. Bye bye.